ओम श्री गुरुभ्यो नमहा ओम श्री भवानी शंकराय नमहा ओम श्री मात्रे नमहा दोस्तों आज मैं आपके सामने एक सुन्दर भेट रखना चाहती हूँ केनी नमक व्यक्ति ने इस वीडियो को अंग्रेजी में किया है और उनके विचार इतने अच्छे है कि मुझसे रहा नहीं गया मैंने ये वीडियो हिंदी में कियी है सब के लिए कि सब लोग सुने और आनंद उठाए और अपना व्यक्तित्व बदले तो चलो शुरू हो जाते हैं केनी इस बच्चे के त्रूब सारे विश्व को एक संदेश दे रही है अगर आप अपने बच्चों को यही सब बाते सिखाएं तो ये बच्चे बड़े होकर बड़े खुशल हो जाएंगे उनका परस्पेक्टिव लाइफ का परस्पेक्टिव दुरूष्टी कोन बदल जाएगा और वो बहुत होनहार बच्चे होंगे और आप सबको और खुद भी खुश होंगे तो चले चलते हैं ये बच्चा क्या कह रहा है वो कह रहा है आप रोज क्या करते हो आज मैं आपको ये पुछना चाहता हूं कि आप रोज क्या करते हो रोज एक ही बात रोज एक ही बात इसे नित्य कर्म कहते हैं आपका नित्य नियम क्या है क्योंकि जो आप नित्य करते है उसी में आप expert हो जाते हैं, है ना? तो आप रोज क्या करते हैं? आप रोज खुश रहते हैं? आप रोज शानत रहते हैं? आप रोज आनंदी रहते हैं? कि रोज सबसे शिकायत ढूंडते रहते हो, क्योंकि जैसा बहोगे, वैसा ही तो पाऊगे. यू रोज रोज शिकायत करने से, आप शिकायत करने में इतने expert हो जाएंगे, इतने expert हो जाएंगे, कि हर चीज में आपको कुछ ना कुछ बुराई तो नजर ही आएंगी. सब लोगों को अच्छा लगे, उसमें भी आप बुराई दूनेंगे. क्योंकि, क्यों भला, क्योंकि आप इसमें माहिर हो, रोज यही करते हो, रोज सुबह उटके दोश दूनना शुरू करते हो, आए कि ने? और आप क्या करते हो रोज? क्रोध, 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 बस रोज, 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 क्रोध, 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 क्रोध. भी मुछ अच्छी बाते नदर हाएंगी जो मेरे स्टमेहने मुझ्य कि आपको पम्पलेंट करने के आदत ही हों गये जते किरोध करने के आदत ही हो गये है जो टीसरी बात ty kya रोज चिंता करते हो सुबह उठते ही चिंता चिंता कहीं में जब जग दुनिया के किसी कोने में कुछ भी हो आपको उसकी चिंता होती है ऐसे हैं आप तो फिर आप क्या बनेंगे सारी दुनिया का बोजम उठाते है अगर अपनी अमीत रूप से कुछ करना ही चाहते हो तो रोज खुश रहने का प्रयास करो रोज रोज करोगे तो उसी में एक्सपर्ट हो जाओग आप भी खुश होंगे और सारा जग भी खुश होंगा अगर हर एक व्यक्ती इस मार्ग से चलेंगे तो हर एक व्यक्ती खुश रहेगे तो हमें क्या करना है खुरोध नहीं करना है चिंता नहीं करनी है दोश नहीं निकालना है ये तीन वस्तुएं छोड़ो और जीवन में सिर्फ आनन्द ही आनन्द भरो खुश रहो खुश रहो खुश रहो